हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Vyanjan Vatika Rasoi में। आज हम बनाएँगे khatta meetha namkeen, जो कि काफ़ी स्वादिष्ट होता है और बहुत कम समय में बन जाता है। और इसको आप पंद्रह दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए चाहिए होगा दो कप मोटा पोहा, ऑयल फ्राई करने के लिए कड़ी पत्ता, शक्कर दो बड़ी चम्मच, चार से पाँच इलायची, बादाम दस बारह पीस, मूंगफली दाना एक कप, काजू दस बारह पीस। सूखे मसाले में लेंगे नमक स्वाद अनुसार या आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, साबुत धनिया एक चम्मच, सौंफ एक चम्मच, चाट मसाला और अमचूर पाउडर आधा आधा चम्मच। अब हम सबसे पहले पोहा को दो चम्मच पानी डालकर सॉफ्ट करना है, केवल आपको गीला नहीं करना है, हल्की सी सॉफ्टनेस आ जाए उसमें, बस इतना आपको पानी डालना है। अब हम शक्कर और इलायची को बारीक पीसकर पाउडर बना लेंगे। अब कढ़ाई में ऑयल को गरम करना है और तेज़ गरम करके फिर धीमी आंच कर देनी है। अब हम सभी चीज़ों को फ्राई करेंगे। सबसे पहले हमने मूंगफली दाना लिया और उसको फ्राई कर लिया। हम इन सारी चीज़ों को फ्राई करके टिश्यू पेपर पर निकालेंगे, जिससे कि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा। इसी तरह से बाकी के ड्राई फ्रूट भी हम फ्राई कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स में आप कुछ भी ले सकते हैं। मखाना किशमिश ऐड करना है तो वो भी डाल सकते हैं। जो आपको पसंद है वो यूज़ कीजिए। ये हमने सभी ड्राई फ्रूट्स फ्राई कर लिए। अभी हमारे सारे ड्राई फ्रूट्स फ्राई हो गए हैं। इसी तरह से आप मखाने या किशमिश लेंगे तो उनको भी फ्राई कर लीजिए। कड़ी पत्ते को फ्राई करेंगे। कड़ी पत्ते को भी फ्राई इतना करना है कि आराम से क्रिस्पी हो जाए, जिससे कि वो आसानी से टूट सके। इसका खुशबू भी बहुत अच्छी आती है और कलर भी काफ़ी अच्छा दिखता है चूड़े में। अब ये सारी चीज़ें हमने फ्राई कर ली हैं। अब हम जो हमने साबुत धनिया और सौंफ ली थी उसको भी फ्राई कर लेंगे। इसके बाद अब सारी चीज़ें हो गई हैं, हम पोहे को फ्राई करेंगे। पोहा को भी ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं आना चाहिए।
थोड़ा ही फ्राई करना है। ये काफ़ी टेस्टी लगता है नमकीन और बनाना भी आसान होता है। कभी इसको बना के आप रख सकते हैं, जिससे कि कभी कोई गेस्ट आ जाए तो तुरंत सर्व कर सकते हैं। आपको तुरंत ही तैयारी नहीं करनी पड़ेगी। बच्चों के लिए भी स्टोर करके रख दें। कभी टिफ़िन बनाने का मूड नहीं है तो इसी को टिफ़िन में आप रख सकते हैं। अब हमारी सारी चीज़ें फ्राई हो गई हैं। हम इन सभी चीज़ों को अब मिक्स करेंगे। टिश्यू पेपर पर ही सारी चीज़ें निकालना है जिससे एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। अब हमने पोहा निकाल दिया, उसमें ही मूंगफली दाना को मिक्स कर दिया। इसी तरह से सारे ड्राई फ्रूट्स मिक्स कर देंगे। बादाम, काजू, इन सभी को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। उसके बाद अब हम इसमें सूखे मसाले मिक्स करेंगे। एक चीज़ ध्यान रखना है यहाँ पर कि गरम गरम में ही सारे सूखे मसाले डालेंगे, नहीं तो वो अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएँगे। यदि ठंडा हो जाएगा तो मिक्स नहीं हो पाएँगे। नमक डाल दिया हमने। नमक डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। एक एक मसाला डालकर मिक्स करते जाइए जिससे कि अच्छे से मिक्स हो जाए। ये लाल मिर्च पाउडर डालकर मिक्स मिक्स कर दिया। आमचूर पाउडर, चाट मसाला पाउडर और ये हमने शक्कर शक्कर हमने दो चम्मच लिए हैं। क्योंकि ये आमचूर पाउडर और जो चाट मसाला पाउडर है, इसका टेस्ट खट्टा हो, होता है, इसलिए शक्कर हमने दो बड़े चम्मच मिक्स की है। आपको यदि ज़्यादा शक्कर पसंद नहीं है तो इसमें शक्कर का कम यूज़ भी कर सकते हैं। अब हमने साबुत धनिया और जो बारीक सौंफ को फ्राई किया था उसको भी हमने मिक्स कर दिया इसमें। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। खाने में ही उतना टेस्ट लगेगा। ये अब हमने कड़ी पत्ता को थोड़ा क्रश करके डाल दिया है, जिससे कि कभी-कभी एकदम सीधा पत्ता आता है मुँह में तो बच्चे फेंक देते हैं निकाल के, इसलिए उसको क्रश करके डाल दीजिए आप। ये हमारा बढ़िया सा स्वादिष्ट नमकीन तैयार हो गया है। आप ज़रूर इसको एक बार ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।